नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Acchi Tips यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी छींक आना शुभ या अशुभ होता है। दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। ज्योतिष के नियमानुसार केवल सामने की और दाईं तरफ की छींक अशुभ मानी गई है। अगर आप कोई नए कार्य की शुरुआत करने जा रहे हैं या किसी काम पर निकल रहे हैं और कोई पीछे से छींक दे तो समझ जाइए कि हर हाल में आपका काम होगा। इसी तरह अगर कोई बाईं तरफ से छींक दे तब भी आपका काम जरूर पूरा होगा। पीछे की और बाईं ओर की छींक हमेशा ही शुभ मानी जाती है। इसके अलावा घर से निकलते समय अथवा किसी काम पर जाते समय अपने इष्ट देव का ध्यान अवश्य करना चाहिए। इससे सभी तरह की चीजें टल जाती हैं। आज के समय में भी कुछ लोग शुभ अशुभ चीजों को मानते हैं। कई सारे लोग हैं जो पूजा के वक्त घर से बाहर निकलते समय छींक को बहुत ही अशुभ मानते हैं, मगर ज्योतिष और हिंदू शास्त्रों में छींक को हर समय अशुभ नहीं बताया गया है। तो आइए जानते हैं किस वक्त छींक मानी जाती है शुभ या अशुभ। छींक के शुभ संकेत। इन स्थिति में छींक का आना होता है बेहद शुभ। यदि किसी काम पर जाते समय सामने की छींक आ जाए तो काम पूरा नहीं होता, लेकिन अगर एक से ज्यादा बार छींक आए तो यह काम के पूरा होने का संकेत है। शकुन शास्त्र के अनुसार किसी काम पर जाते समय अगर पीछे से छींक सुनाई दे तो इसे शुभ माना जाता है। अगर कोई वस्तु खरीदते समय छींक आ जाए तो वो वस्तु सौभाग्यशाली सिद्ध होती है। किसी रिश्तेदार के जाते समय अगर बाएं छींक आ जाए तो इसे अशुभ माना जाता है। ऐसे में यात्रा को रद्द ही कर देना चाहिए। व्यापार आरंभ करने से पहले छींक आना व्यापार में सफलता मिलने का लक्षण है। अगर बीमार आदमी दवा ले रहा है और उसी समय छींक सुनाई दे तो इसका अर्थ है कि वो जल्दी ही ठीक हो जाएगा। अगर आप नए कपड़े पहन रहे हैं और उस समय कोई छींकता है तो ऐसा करना आपको दुगुनी खुशी देने का संकेत माना जाता है। माना जाता है कि आपको जल्द ही और नए कपड़े मिलने वाले हैं। सुबह टेन बजे से जीरो वन बजे तक छींक सुनने पर शारीरिक कष्ट, दोपहर जीरो वन बजे से जीरो थ्री बजे तक छींक सुनने पर टेस्टी भोजन प्राप्त होता है। दिन के चौथे पहर यानी थ्री बजे से शाम सिक्स बजे तक जब कोई छींक सुनता है तो किसी मित्र से मिलने का अवसर मिलता है। छींक की शुभ संकेत। इन स्थिति में छींक आना होता है बेहद अशुभ। सोने से पहले और जागने के तुरंत बाद छींक की ध्वनि सुनना अशुभ माना जाता है। धार्मिक अनुष्ठान आदि आरंभ करते समय अगर छींक आ जाए तो अनुष्ठान के पूरा होने में समस्याएं आती हैं। यदि आपने नया घर बनवाया है और उसमें गृह प्रवेश करते समय कोई छींक दे तो कम से कम फोर घंटे के लिए गृह प्रवेश को रोक दे। उसके बाद गणेश जी को घर में प्रवेश कराए और फिर आप लोग घर में जाए। भोजन से पहले छींक का सुनाई देना भी अशुभ माना जाता है। यदि कोई सुबह सिक्स बजे से टेन बजे तक पूर्व की दिशा में छींकने की आवाज सुनता है तो उस दिन कई तरह के कष्ट झेलने पड़ सकते हैं। यदि आप परीक्षा देने जा रहे हैं या दे रहे हैं और उस समय कोई आपके पीछे से छींक रहा है तो परीक्षा में असफलता मिलने की संभावना रहती है। वही शुभ कार्य को करते वक्त अगर छींक आती है तो यह माना जाता है कि काम के पूरा होने में बाधा आ सकती है, लेकिन अगर एक छींक के बाद दूसरी छींक आती है तो इसे शुभ भी माना जाता है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कृपया वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।